दोस्तों, एक महिला daroga किसी केस के सिलसिले में अपने सिपाही और अपने ड्राइवर के साथ गाड़ी में बैठकर किसी केस की जांच पड़ताल के लिए कहीं जा रही थी। उसी समय दोपहर का समय था। जो महिला daroga थी उसे भूख लगने लगी। उसने अपने ड्राइवर से कहा कि ड्राइवर साहब, यहाँ आसपास कोई होटल दिखाई दे तो वहीं पर गाड़ी रोक लेना, मैं कुछ खा पी कर ही निकलूंगी, उसके बाद आगे चलते हैं, क्योंकि पता नहीं जांच पड़ताल में कितना समय लग जाए। ऐसा भी हो सकता है कि वहाँ पर जांच पड़ताल करते करते हम लोगों को रात भी हो सकती है और मुझे काफ़ी ज़ोर से भूख लग रही है। आज का खाना तो हम होटल में ही खा लेते हैं और उसके बाद हम लोग यहाँ से आगे बढ़ेंगे। ड्राइवर साहब ने कुछ देर बाद होटल में गाड़ी रोक ली। महिला daroga जैसे ही होटल के अंदर जाने लगी, वहाँ उसने देखा कि एक व्यक्ति झूठे बर्तन धो रहा था। लेकिन जैसे ही महिला daroga उस व्यक्ति का चेहरा देखती है तो उसके पैरों तले ज़मीन खिसक जाती है, एकदम उसके होश उड़ जाते हैं। दोस्तों, वह महिला daroga दौड़ते हुए जाती है और उस व्यक्ति के पास उसे गले लगाकर फूट फूट कर रोने लगती है। वहाँ होटल में अंदर बैठे सारे लोग खाना खा रहे थे। वह महिला daroga को आश्चर्य से देखते हैं और सोचते हैं, यह महिला daroga इस हालत में उस व्यक्ति को गले लगाकर क्यों रो रही है? आखिर यह आदमी उस महिला daroga का क्या संबंध था? जब उस व्यक्ति की सच्चाई लोगों के सामने आती है तो वह लोग भी यकीन नहीं होता है उसके साथ इतना बड़ा हादसा हुआ। जो व्यक्ति बर्तन धो रहा था उस व्यक्ति के जीवन की सच्चाई क्या थी और महिला daroga से उस व्यक्ति का क्या संबंध था। आइए दोस्तों, जानते हैं पूरी घटना इस वीडियो के माध्यम से। अगर आपको हमारे चैनल पर पहली बार विजिट की है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। यूपी के कानपुर शहर में दोस्तों आलोक और उसकी पत्नी आरती रहा करते थे। उसकी पत्नी का यही सपना था कि वह पढ़ लिख कर एक सरकारी अफसर बन जाए या फिर कोई अच्छी सी सरकारी नौकरी उसे करनी थी, लेकिन वह सरकारी नौकरी ही करेगी क्योंकि दोस्तों उसके घर की स्थिति ठीक नहीं थी। आरती हमेशा सोचती रहती थी कि अगर उसकी कोई सरकारी नौकरी मिल जाए और उसके और उसके पति का फ्यूचर सिक्योर हो जाएगा, घर में भी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी, क्योंकि उसका पति एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता था। सैलरी भी उसकी ठीक ठाक ही थी, हर महीने पाँच हज़ार और ओवर टाइम करके आठ हज़ार कमा लेता था। यही सोचकर आरती अपने पति से आलोक से कहती है कि आलोक सुनो, मुझे पढ़ने लिखने का बहुत मन है और मैं पढ़ लिख कर सरकारी नौकरी करना चाहती हूँ। तो आलोक कहता है कि आरती, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अगर तुम्हें पढ़ने का और नौकरी करने का मन है तो मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा और हम थोड़े खर्चे कम कर लेंगे और इन्हीं रुपए में बचा कर मैं तुम्हें पढ़ाऊँगा। आरती भी अपने पति आलोक को दिलो जान से प्यार करती थी। अगले ही महीने की सैलरी पर आलोक आरती के लिए कंपटीशन की बुक लेकर आता है।
और उसकी कोचिंग भी लगवा देता है। आरती भी पूरी मेहनत से पढ़ाई कर रही थी और कुछ समय के बाद पुलिस विभाग की भर्ती में फॉर्म निकलते हैं। आलोक आरती के लिए फॉर्म लेकर आता है और वह फॉर्म भर देती है। कुछ महीने बाद उसका पेपर भी होता है और दोस्तों, जब उसका रिजल्ट आता है तो भगवान की कृपा से आरती का सिलेक्शन हो जाता है। आरती और आलोक की मेहनत रंग लाती है और वह एक पुलिस daroga सब इंस्पेक्टर की पोस्ट पर नौकरी में लग जाती है। आरती और आलोक की दोनों की खुशियों का ठिकाना न था। दोनों ने अपने सभी रिश्तेदारों को खबर की। आरती इंस्पेक्टर बन गई थी। सभी रिश्तेदार आसपास के लोग आरती को बधाई देने आए। पुलिस विभाग से भी बहुत से लोग आरती को बधाई देने के लिए आए। जो भी आता था केवल आरती से ही बात करता और मिलकर चला जाया करता था। पुलिस के भी जो लोग आते आरती से ही बात करके हंसी मजाक करते और सब आलोक को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। वह सोचता था कि मैंने आरती को पढ़ा लिखा कर मेहनत करके इस काबिल बनाया, यह लोग मुझे भी भाव नहीं दे रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे मेरा कोई वैल्यू ही नहीं है। यह सब बातें ही सोचता रहता है और यही बातें उसके दिल में घर कर जाती हैं कि मेरी कोई इज्जत नहीं है, इज्जत तो केवल मेरी पत्नी की है और इंस्पेक्टर बन गई है और उसकी सैलरी भी मुझसे बहुत ज़्यादा है। मैं तो एक मजदूर हूँ, मैंने अपनी पत्नी के लिए क्या कुछ नहीं किया, मजदूरी करके अपनी पत्नी को पढ़ाया और इस काबिल बनाया और यह लोग सब भूल गए, केवल मेरी पत्नी के ही गुण गाते रहते हैं। आरती से भी अच्छे से नहीं बोला करता था। आरती भी अपनी जांच पड़ताल के लिए कभी एक एक दो दो दिन के लिए घर से बाहर रहती थी और वह घर में अकेला रहता था और उसे घर में अकेलापन खाए जा रहा था। बस यही सोचता रहता था कि मेरी पत्नी की ही सभी कहते हैं, मेरे लिए कोई नहीं कहता है। मेरी पत्नी मुझे एक दिन धोखा दे देगी, क्योंकि उसने सोशल मीडिया पर बहुत सी खबरें सुनी थी न्यूज में कि पति अपनी पत्नी को पढ़ा लिखा कर अफसर बना देता है और वही पत्नी अपने पति को लात मारकर भाग जाती है। इसी टेंशन में वह अपनी ड्यूटी पर भी महीने में पंद्रह दिन ही जाता था और इधर उधर पड़ा रहता था। इसी वजह से उसकी नौकरी भी छूट गई। उसने यह बात अपनी पत्नी को भी नहीं बताई। आलोक का बर्थडे था। आरती ने उस दिन छुट्टी ले रखी थी। आलोक आरती से अच्छे से बात ही नहीं करता था। आरती को लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आलोक इस तरह क्यों कर रहा है। आरती ने आलोक से उतना ही प्यार करती थी जितना कि पहले करती थी। आरती ने उस दिन आलोक की पसंद का सारा खाना बनाया और फिर रात में केक मंगवाया।
आलोक ने केक काटने से मना किया, लेकिन आरती ने ज़बरदस्ती केक कटवाया और फिर उसे गिफ्ट में आलोक को एक चैन दी। यह देखकर आलोक भड़क गया। आलोक बोला, अपने पैसे का घमंड दिखा रही हो मुझे पता है तुम मुझसे ज़्यादा कमाती हो। मैंने तुम्हें कभी कोई गिफ्ट सोने का नहीं दिया। तुम यह दिखा रही हो कि मैं एक मजदूर हूँ। आरती रोते हुए बोली, आप यह क्या कह रहे हैं? आज मैं जो कुछ हूँ आपकी वजह से हूँ। अगर आप मेरा साथ नहीं देते तो मैं इस मुकाम पर न पहुँचती। मुझे किसी से कोई मतलब नहीं है। मेरे लिए एक अधिकारी बनना भी कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे लिए गर्व की बात है कि आप मेरे पति हो। इस पर आलोक हंसने लगता है और कहता है, क्यों मजाक कर रही हो? अब तो आसपास के लोग भी कहने लगे हैं कि अपनी बीवी की कमाई खा रहे हो। वह कहता है, मुझे तुमसे तलाक चाहिए, मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता, मैं घुट घुट कर मर जाऊंगा, मैं कहीं कहीं भी मजदूरी कर लूँगा, लेकिन मुझे अब तुम्हारे टुकड़ों पर नहीं पलना। आरती आलोक के पैरों के नीचे गिर जाती है। आलोक, ऐसा मत कहो, मैं तुम्हारे बिना कुछ नहीं हूँ। मेरी ज़िंदगी तुमसे शुरू होती है और तुम पर ही ख़त्म होती है। लेकिन आलोक मानने को तैयार ही नहीं था। उसे तो केवल एक बात लग गई थी कि मेरी कोई इज्जत नहीं है, मुझे तुमसे तलाक चाहिए। आरती बोली, मेरी नज़रों में तुम्हारी इज्जत है और तुम्हें लोगों से क्या करना है, मैं तुम्हें तलाक कभी नहीं दूंगी। तो आलोक कहता है, तो तुम मुझे तलाक नहीं दोगी तो मैं तुम्हें हमेशा के लिए छोड़कर चला जाऊंगा। इस घर को, इस शहर को, अब मुझे यहाँ नहीं रहना। तुम्हें तुम्हारी नौकरी और तुम्हारा रुतबा मुबारक हो। आरती रोती बिलखती रही, आलोक मैं तुम्हारे बिना मर जाऊंगी। आलोक आरती पर झूठे झूठे इल्ज़ाम लगा देता है कि पता नहीं एक एक दो दो दिन घर से बाहर रहती हो, क्या करती हो। आलोक आरती को छोड़कर चला जाता है। आरती बहुत तलाश करती है लेकिन आलोक का कहीं पता नहीं चलता है। धीरे धीरे टाइम निकलता है। आरती भी अपनी नौकरी, अपनी फ़र्ज को नहीं भूल सकती थी, इसलिए वह सोचती है कि यह नौकरी भी तो मेरे पति की ही then है, इसलिए मैं यह नौकरी पूरी निष्ठा, पूरी ईमानदारी से करूँगी। उस दिन भी वह अपने किसी केस की जांच के लिए शहर से बाहर गई थी। तभी उसे रास्ते में भूख लगी तो उसने अपने ड्राइवर से कहा, किसी होटल में रोक लो, वहाँ पर खाना खाकर चलते हैं। लेकिन जैसे ही वह होटल गई वैसे ही उसने अपने पति को बर्तन धोते हुए देखा तो उसकी आंखों से आंसू झरझर बहने लगे। वह सबके सामने अपने पति को गले लगाकर रोने लगी और इसमें उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था कि होटल में सभी लोग उसे देख रहे हैं। उसे तो तीन साल बाद उसका पति मिला था। आलोक नजरें झुकाए दूर खड़ा था। आरती ने उसे कुर्सी पर बैठाला। आरती रोते हुए बोली, आलोक तुमने अपनी क्या दशा बना दी है, कितने कमज़ोर हो गए हो। तुम्हें पता था कि मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती हूँ, फिर भी तुम मुझे छोड़कर चले गए।
मुझे लगता था कि तुम्हारा गुस्सा शांत हो जाएगा, तुम वापस आ जाओगे। मैं इंतज़ार करती रही, लेकिन तुम नहीं आए। मेरे लिए मेरी पूरी दुनिया तुम थे। आरती रोते हुए बोली, मेरी पूरी दुनिया बिखर गई। मैं तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। आलोक के भी आंखें झरझर आंसू बह रहे थे। जब आरती ने सबके सामने आलोक को गले लगाया, तभी आलोक को एहसास हो गया था कि मेरी पत्नी मुझसे कितना प्यार करती थी, लेकिन मेरे मन में कड़वाहट बस गई थी जिसने हमारे रिश्ते को तोड़ दिया। वह यही सोच सोच कर रोए जा रहा था। आरती ने आलोक के आंसू पोंछे और बोली, तुम यहाँ पर होटल में बर्तन क्यों धो रहे हो? आलोक बोला, क्या करूं, उस शहर को छोड़ दिया, नौकरी तो मेरी पहले ही छूट गई थी। आलोक बोला, उस शहर में तुम्हारी यादें बसी थी, जो हमने खूबसूरत पल लम्हे बिताए थे, वह मुझे जीने नहीं देते। जब दूसरे शहर में आया तो मुझे नौकरी कहीं नहीं मिली, तो मैंने होटल में काम करने लगा। मुझे दो वक्त का खाना मिल जाता है और हर महीने पाँच हज़ार मिल जाते हैं, जिससे मेरी ज़िंदगी कट जाएगी। आरती बोली, और कभी मेरी याद नहीं आई। आलोक ने आरती का हाथ पकड़ लिया और रोने लगा, आरती मैंने तुम्हें बहुत प्यार किया है और जब से तुम्हारी नौकरी लगी मुझे यह लगने लगा था कि तुम मुझे छोड़कर चली जाओगी और मैं यह बर्दाश्त नहीं कर सकता कि लोग मुझे ताने दें, तुम्हारी बीवी तुम्हें छोड़कर चली गई, इसी वजह से मैंने तुम्हें छोड़ दिया। मुझे माफ़ कर दो, मेरा भी एक एक पल कैसे गुजरा है यह मैं जानता हूँ। आलोक बोला, आरती मुझे माफ़ कर दो, मुझे पता चल गया है कि तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। अब मेरे लिए सिर्फ और सिर्फ तुम मायने रखती हो, ना कि दुनिया वाले। शायद मैं ही तुम्हारे लायक नहीं था। तुम्हारे बीच हमारे बीच अब तो कभी तुम्हारी नौकरी नहीं आएगी। तुम्हारा सपना नौकरी करना था और मेरा सपना तुम्हारा सपना पूरा करना था। आरती रोते हुए बोली, तुम जैसे भी हो सिर्फ और सिर्फ मेरे हो। मैं तुम्हें अब दोबारा कभी नहीं खो सकती। तुम अपनी तैयारी कर लेना, मैं अभी लौट कर आऊँगी तो हम दोनों घर चलेंगे। और दोनों एक दूसरे के गले लग गए। दूसरे दिन आरती आलोक को अपने साथ घर ले गई। दोनों ने अपनी दोबारा नई ज़िंदगी की शुरुआत की।